हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन जितने भी इंपॉर्टेंट वीडियोस थे सारे वीडियो की लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। हर एक वीडियो को अच्छी तरीके से स्टडी कर लेना, बहुत हेल्प आप लोगों को यहाँ पे मिल सकती है। फर्स्ट टाइम अगर विजिट किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को हिट करना। उसी के साथ साथ एक और चैनल है FREE STOCK MARKET CLASSES करके, आप चाहो तो इसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे या फिर आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो चले दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अब हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, Stock Market की बात करें तो आप लोगों को पता है कि बहुत सारी खबरें यहाँ पे चलती रहती है। एंड वो जो खबर रहती है कुछ पर्टिकुलर सेक्टर के लिए पॉजिटिव होती है, कुछ सेक्टर के लिए नेगेटिव होती है। सो, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कि ऐसी खबरों से रिलेटेड फिलहाल जो अपडेट्स हम लोग को देखने को मिल रहे हैं, जो माहौल बनते हुए देखने को मिल रहा है, कौन-कौन से Stocks के लिए ये चीज़ें पॉजिटिव साबित होने वाली है एंड कौन से शेयर होल्डर की किस्मत भी यहाँ पे बदल सकती है। सो, उससे रिलेटेड हम लोग बात यहाँ पे करने वाले हैं। सो, पहले हम लोग आएंगे टॉपिक के ऊपर एंड उसके बाद 4 से 5 Stocks की बात करेंगे, सेक्टर्स की भी बात करेंगे नो डाउट, बट उसमें ये 4-5 Stocks लीडिंग वे में यहाँ पे मतलब अपना रो-, किरदार निभाते हैं, तो उनको डायरेक्ट सबसे ज़्यादा फायदा होता है। सो, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ की बात करें तो आप दोस्तों, आप लोगों ने देखा होगा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने अनाउंस भी किया है वैक्सीनेशन प्रोग्राम किसके लिए, 15 टू 18 एज, मतलब बच्चों के लिए ये स-, सारी चीज़ें यहाँ पे उन्होंने स्टार्ट कर दी है। और ये क्यों किया है तो उसके पीछे का रीज़न है दोस्तों ओमिक्रॉन। ये आप लोगों को हर किसी को अभी यहाँ पे पता चल चुका है। ओमिक्रॉन से रिलेटेड हम लोग को ये सारी बातें फिलहाल देखने को मिल रही है। मतलब ओमिक्रॉन फैलता ज़्यादा है बट अभी तक उतना घातक नहीं है, तो जितना ज़्यादा वैक्सीनेशन होगा उतना ही इसका खतरा हम लोग को कम होते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। सो यहाँ पे सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों कि कोविड के चलते कुछ बड़े-बड़े अनाउंसमेंट आते हुए देखने को मिल रहे हैं, जैसे कि कुछ स्टेट्स ने ये तक कह दिया है, उनके मिनिस्टर्स ने ऑफिशियली कि ऑक्सीजन से रिलेटेड डिमांड जो रहती है, जैसे कि महाराष्ट्र की बात करें तो 800 तक के लेवल की यहाँ पे बात हो चुकी है। किस किस स्टेट ने ये भी कह दिया कि 500 स्तर तक अगर ऑक्सीजन की पर डे लेवल तक वहाँ पे अगर रिक्वायरमेंट आ जाती है तो हम लोगों को लॉकडाउन लगाना भी पड़ सकता है। अभी 800 500 पर डे मतलब बहुत ही एक्सट्रीम सिचुएशन जैसे कि सेकेंड वेव में हुई थी, अभी वैसा होगा तो मार्केट को भी समझ में आएगा, बट अगर इस सिचुएशन में अगर चीज़ें चली जाती है तो नो डाउट बाजार के लिए ख़राब चीज़ रहेगी। बट एक स्टॉक की अगर मैं बात करूँ बहुत ही ज़्यादा इसको फ़ायदा मिलेगा एंड वो है ऑक्सीजन वाला स्टॉक, एंड उसमें नंबर 1 स्टॉक है लिंडे इंडिया। आप सभी लोगों को पता है ये वो स्टॉक है जिसमें कोविड के चलते ऑक्सीजन से रिलेटेड, राइट, ऑक्सीजन से रिलेटेड आप लोगों को बहुत सारे Stocks मिलेंगे। बट देखिए आलतू फालतू Stocks में जाना नहीं है, वहाँ पे अगर कुछ इश्यूज हो गए तो आप लोग पूरी तरीके से मतलब ट्रैप हो जाओगे। सो इससे अच्छा ऐसे Stocks को देखो जो कि न्यूज़ भी अच्छा खासा प्ले करे एंड उसी के साथ साथ लॉन्ग टर्म में भी अच्छा रहे। तो लिंडे इंडिया कोई ख़राब स्टॉक नहीं है।
लॉन्ग टर्म के लिए हम लोग ज़रूर कह सकते हैं बहुत अच्छा स्टॉक है। एंड यहाँ पे खास करके ऑक्सीजन से रिलेटेड रिक्वायरमेंट देखिए, कंपनी का क्या बेहतरीन परफॉर्मेंस है। सो अगर ऐसा हो जाता है तो, तो हम लोग जो पूछेंगे ना सर कौन से स्टॉक को फ़ायदा मिलेगा, आज ही बता रहा हूँ, लिंडे इंडिया। तो अभी आप लोगों का काम क्या है, अभी आपका काम है न्यूज़ के ऊपर फोकस रखना कि कोविड की स्थिति क्या चल रही है, क्या कोई वर्स्ट सिचुएशन आ रही है, क्या थर्ड वेव की बात हो रही है, वैसा कुछ हो रहा है, कोई ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट अभी लग रही है जैसे कि सेकेंड वेव में कुछ ज़्यादा ही हुआ था। सो वो चीज़ अगर होने लग गई तो लिंडे इंडिया वापस हम लोग को एक्टिव होते हुए देखने को यहाँ पे मिल जाएगा। सो ये स्टॉक अभी आप लोगों के रडार के ऊपर रहना चाहिए। इन द केस अगर आपके पास ये रहेगा तो बेचने से पहले भी आप लोगों ने ज़रूर इसके बारे में सोचना चाहिए। सो पॉइंट नंबर वन हो चुका है। Point number two, pills. Pills मतलब फार्मा से रिलेटेड अगर मैं बात करूंगा तो दोस्तों आप लोगों को पता है कोविड के चलते पिल्स निकाली जा चुकी है, दवाइयाँ निकाली यहाँ पे जा चुकी है। एंड वो दवाइयाँ किसने निकाली आप लोगों को पता है, फाइजर ने। यस, फाइजर ने आप लोगों को पता है एंटी कोविड पिल्स यहाँ पे निकाली थी। एंड रिपोर्ट्स के जरिए भी ये न्यूज़ सामने आ रही कि आने वाले हफ्ते में वो इसराइल को उनका फर्स्ट शिपमेंट भी यहाँ पे डिलीवर करने वाले हैं। सो नो डाउट इसके चलते फ़ायदा बहुत ही ज़्यादा फाइजर को यहाँ पे हो सकता है। एंड ये भी बताया जा रहा है, देखिए मैं कोई फार्मा का एक्सपर्ट नहीं हूँ, मेडिकल का मेरा कोई बैकग्राउंड नहीं है, बट ये जो चीज़ें पढ़ी है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ। ये भी बताया जा रहा है कि फिलहाल का जो ओमिक्रॉन है इसके चलते भी ये पिल्स ज़्यादा मतलब अच्छा खासा काम करती है। सो देख लेते हैं ये पिल्स से क्या हो जाता है दोस्तों कि डेथ के चांसेस बहुत ही कम होते हैं। जो बहुत ही सीरियस पेशेंट है उनको भी ये अगर पिल्स दिए जाती है तो उनके भी डेथ के जो रेशो है, परसेंटेज है, वो बहुत ही सिग्निफिकेंटली ड्रॉप हुआ है। सो, इसीलिए यहाँ पे इसकी डिमांड बहुत अच्छी रहेगी, ये भी बताया यहाँ पे जा रहा है। अभी ये भी न्यूज़ ज़रूर चेक कर लेना क्या इसराइल ने वाकई शिपमेंट मतलब ऑर्डर किया है या नहीं। रिपोर्ट्स के जरिए बातें सामने आ रही कि आने वाले हफ्ते में इसका भी अनाउंसमेंट हो सकता है। अगर ऐसा होता है तो नो डाउट फाइजर जैसी कंपनी को आप लोग ज़रूर रडार के ऊपर रख सकते हो। फाइजर कोई ख़राब कंपनी नहीं, कोविड में तो उनका बिजनेस अच्छा ही चल रहा है, कोविड के पहले भी कंपनी वाकई में अच्छा बिजनेस कर रही थी। पाँच साल का चार्ट पैटर्न भी आप देख सकते हो, डिसेंट चार्ट पैटर्न है। कोविड तो यहाँ पे एंटर हुआ था, उसके पहले भी आप देख सकते हो इसका चार्ट पैटर्न 2019-18 की भी बात करें तो अच्छे ही कंपनी काम यहाँ पे कर रही थी। सो फाइजर एक बहुत ही अच्छी कंपनी है, सिर्फ इंडिया में नहीं, आपको यहाँ पे न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर भी इसका परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा। सो अमेरिकन बाजार भी चलेगा तब आप फाइजर से रिलेटेड अगर कोई न्यूज़ आती है तो कंफर्मेशन के लिए अमेरिकन बाजार भी देख सकते हो। मतलब ये ऐसा स्टॉक है जो कि पूरे दिन भर चलता है, आधा टाइम हमारे मार्केट में चलता है, आधा टाइम अमेरिकन बाजार में चलता है। तो ये एक आप लोगों के पास एडवांटेज ज़रूर रहेगा। सो अगर मार्केट में अगर कुछ स्थिति अगर ऐसी हो जाती है तो फाइजर के ऊपर हम लोग ज़रूर फोकस रख सकते हैं। यहाँ पे हम लोग को कोई ना कोई पॉजिटिव संकेत बनते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं। नेक्स्ट अगर बात करें तो आप सभी लोगों को ऑलरेडी पता है यहाँ पे क्या R T P C R T, ये सबसे ज़्यादा कमाने वाले हैं टेस्टिंग वाले, क्योंकि टेस्टिंग अगर मैं बात करूँ दोस्तों तो यहाँ पे मैं अपनी खुद की बात करना चाहूँगा, मैंने कितनी बार टेस्टिंग की है, बहुत बार की है। एंड R T P C R ही अगर देखा गया तो कंफर्मेशन आप लोगों को मिलता है, एंटीजेंट में आप लोगों को कंफर्मेशन नहीं मिलता। एंटीजेंट मतलब वो सिर्फ अगर हम लोग बात करें वो नाक के अंदर करते हैं वो उसको एंटीजेंट बोलते हैं। एंड अगर R T P C R दोनों नाक के अंदर प्लस मुँह के अंदर भी जो टेस्ट मतलब आप लोगों के सैम्पल्स ले जाते हैं वो रहता है। So R T P C R actual में ऑफिशियली एक्सेप्टेबल है। एंड इसके चलते आपको पता है किंग कौन है, डॉक्टर लाल पाथ लैब है। उसी के साथ साथ आप लोग मेट्रोपोलिस हेल्थ केयर को भी देख सकते हैं। ये रिपीटेशन मैंने इतनी बार किया कि अभी आप लोगों के दिमाग में भी चीज़ें छप गई होगी। और ये तो हम लोगों ने कब से देखा था, जब कोविड आया था तभी मैंने आपको बताया था कि वैक्सीनेशन से ज़्यादा कमाएगा कौन, टेस्टिंग वाले कमाएंगे, क्योंकि वैक्सीनेशन आपको कितना एक बार दो बार लग जाएगा। टेस्टिंग की अगर हम लोग बात करें एक पर्सन की तो सौ बार भी टेस्ट कर सकते हो आप, राइट। आपको इधर जाना है टेस्ट करो, उधर जाना है टेस्ट करो, रेस्ट्रिक्शन लग गए तो टेस्ट करो, विदेश जाना है तो टेस्ट करो, राइट। सो इसके चलते मतलब टेस्टिंग तो मतलब ज़बरदस्त बिजनेस, हाँ उन्नीस बीस होता रहेगा इनका बिजनेस, अभी चलेगा थोड़ा ड्रॉप होगा, बट इसके चलते कंपनी कोई जीरो होने वाली नहीं। कोविड के चलते भी पहले भी डॉक्टर लाल पाथ अच्छा ही बिजनेस कर रहा था एंड मेट्रोपोलिस भी अच्छा ही बिजनेस कर रहा था। सो दोनों Stocks की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो बहुत ही बढ़िया कंपनीज है, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है। आप चाहो तो थायरोकेयर के साथ भी जा सकते हो, वो भी अगर देखा गया तो टेस्टिंग वाला ही है, बट, uh, इतना कुछ वो फंडामेंटली अभी तक उतना मजबूत तो नहीं है, तो इसलिए मैंने यहाँ पे उसका नाम यहाँ पे नहीं लिया। अगर आप चाहो तो जा सकते हो। सो ये दो कंपनीज वैसे भी अगर हम लोग देखा जाए तो ऑलरेडी आपके पास ज़रूर होने चाहिए, अच्छी कंपनीज है एंड लॉन्ग टर्म के लिए भी बढ़िया है, डेफरीज है। नेक्स्ट अगर हम लोग बात करें तो दोस्तों क्या है, अगर कोविड जैसी स्थिति होती है तो हॉस्पिटल्स आप सभी लोगों को पता है वापस उनका बिजनेस ज़बरदस्त जोरों शोरों से स्टार्ट हो जाएगा। एंड हॉस्पिटल में देखा गया तो बहुत सारे कंपनीज है, बट एक ही अच्छा मुझे नज़र आता है एंड वो है अपोलो हॉस्पिटल। तो ये दोस्तों ऐसे कुछ Stocks है दोस्तों जिसके चलते आप लोगों को पता होना चाहिए चीज़ें। अगर आपके पास ये है तो फिलहाल की सिचुएशन को एक बार एनालाइज करो एंड जिस तरीके की सिचुएशन देखने को मिल रही है, जिस तरीके की पार्टियाँ चल रही, शादियाँ चल रही, ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा केसेस हम लोग को बढ़ते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकते हैं by the end of Jan Feb के टाइम पे। तो इन Stocks को एंड इनके शेयर होल्डर को अच्छा खासा फ़ायदा यहाँ पे हो सकता है, क्योंकि ये ऐसी चीज़ें है दोस्तों कि जितना कोविड बढ़ेगा इन बिजनेसेस को बहुत ज़्यादा फायदा होता है, क्योंकि है तो ये डायरेक्टली एंड इनडायरेक्टली फार्मा से रिलेटेड कंपनीज। सो ज़रूर इनके ऊपर आप लोग चाहो तो क्या कर सकते हो, फोकस यहाँ पे रख सकते हैं। एंड इन द केस अगर आपके पास इनके Shares है तो बेचने से पहले सिचुएशंस को एनालाइज करना एंड उसके बाद आपको जो सही लगता है फैसला आप लोग यहाँ पे ले सकते हो। सो आशा करता हूँ पहले ही सिचुएशन के पहले ही मैंने आप लोगों के स्टॉक से रिलेटेड यहाँ पे, अ, अलर्ट कर दिया है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो चाहो तो लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।